हलो वेलकम बैक, मेरा नाम दॉक्टर दीपक एलगर है, मैं मन्नोविकार, सेक्स रोग, सम्मोन तथा वैसनमुक्ति तग्या हूँ, महाराष्ट में अकॉला में प्रैक्टिस करता हूँ, हमारे हैं अकॉला में दो हस्पिटल है, जहां मन्नोरुगन तथा वैसनी लोगों को र दो हस्पिटल में मन्नोरुगन जह है, और वैसनी लोग उनको बिनारश्तार भरती करते हैं, और उनका इलाज करते हैं, मैं पास मैं काफी लोग जो आते हैं, वो anxiety disorder के लिए आते है मतलब generalized anxiety disorder जिसका मैंने जिक्र एक दूसरे वीडियो में इसके पहले किया हुआ है आज मैं आप बताने वाला हूँ कि anxiety के बारे में कुछ लोगों को सरफ anxiety रहती है और वो anxiety इतनी नहीं रहती कि डॉक्टर के पास में जाए मार कभी-कभी anxiety रहती कि नहीं डॉक्टर की मतलब psychic उसे पास में जाना जरूरी है कभी नहीं रहता कभी रहता है तो मैं बताता हूँ उसमें क्या फरक है तो कुछ जो चिंता है या anxiety है वो growth के लिए आवश्यक है growth ही दिए अपनी करना है तो आवश्यक है growth कैसा कि समझें student है उसको चिंता है exam की या pass होने की तो पढ़ा ही करेगा उसको चिंता ही नहीं तो पढ़ा ही नहीं करेगा क्यों पढ़ा ही करेगा उसको रखते है कि नहीं मैंने admission मिलाने की है मुझे higher education में जाना ही का है इसमें अच्छे mark मिलाना चाहिए तो उसको चाहिए थोड़ी चिंता रहेंगी तो वो पढ़ाई करेगा और वो पढ़ाई करके अच्छे marks को लेगा और admission लेगा यदि हम highway पे car driving कर रहे है तो हमको चिंता होने चाहिए कि सामने से कोई आ रहा गया कोई ठोक देंगा हमको या accident हो जाएंगा उसके मुझे चिंता रहेंगी तो मैं संभाल के जाऊंगा और बे फिकर गाड़ी चलाऊंगा नहीं कई मुझे इंटर्यू में जाने का है इंटर्यू देने का है तो चिंता रहेंगी तो मैं अच्छी पढ़ाई करके जाऊंगा इंटर्यू के लिए तैयरी करके जाऊंगा कोई बॉस के सामने मुझे जाना है कुछ बात करनी है तो वहां भी में तैयरी करके जाऊंगा चिंता है तो या कोई exam में एपियर होना है कोई stage पर जाना है कोई presentation देने का है या कोई भी चीज का है कोई नया event organize करने का है कुछ भी नया करना है तो tension आये गई उसमें चिंता रहती है दिल में धड़कन बढ़ती है थोड़ा थोड़ी बेचेने रहती है मतलब वो actually जो है न वो growth के लिए आवश्चक है वो success के लिए आवश्चक है इसलिए बोलते है कि वो inverted U-shaped cover है inverted U-shaped cover मतलब ऐसा उपर जाना और उपर से जाना और उपर तक जाना और बाद में नीचे आना मतलब एक ऐसा रहता है कि चिंता आपको है तो आपका performance अच्छा हो जाएंगा चिंता है तो performance अच्छा हो जाएंगा चिंता है तो performance एक जगा इसी आते कि बहुत ज़्यादा चिंता है और बहुत ज़्यादा अच्छा performance होगा कि भी चिंता है और उसके बाद में चिंता हो गई तो performance फिर down हो जाता है और फिर नीचे नीचे आता है एक लेवल तक चिंता ठीक है एक लेवल के बाद में चिंता ज्यादा हो गई तो वो anxiety disorder हो गई मतलब वो बिमारी हो गई और वहां से फिर उत्पादन ख्षमता, productivity, performance फिर कम हो जाता है तो इसमें डिफरेंस करना ज़रूरी ज़रूरी है, normal anxiety और anxiety disorder, नगर normal anxiety कभी कभी बहुत ज़्यादा हो गए कि अभी भाषन देने नहीं जा रहा है, मतलब भाषन देना अभी मुश्किल हो गया उसको, stage पर नहीं जा रहा, या exam की इतनी anxiety हो गए, इतनी anxiety हो गए, अभी exam को ज़रूरी है, या इंटरूरी को नहीं anxiety ले लो, कुछ anxiety वो कम करो, relax हो जाओ, और बाद में फिर आपका इलाज करेंगी, तो यह थी आपको पहले से मालूम है, क्योंकि ऐसा नहीं होता कि anxiety disorder एक जिन में आ गई, पहले से कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ एंगे रहती है, anxious personality रहती है, तो anxious personality का पहले सी consultation किया, प उसके बाद में जो bell icon होता है, उसको hit करो, ताकि मेरे वीडियो आपको सबसे पहले आजाएंगे, notification आजाएगा, आपको अच्छा लगा तो जरूर लाइक करो, आपके Facebook, WhatsApp ग्रूप के उपर share करो, हमारा mission है मानसिक स्वास्ति सब के लिए, mental health for all, और addiction free India, विसन मुक्त भारत उसमें आपका जरूर लग जाएगा, thank you very much